नमस्कार, आपके अपने चैनल Knowledge Schedule में आपका स्वागत है। आज हम स्टार्ट करेंगे NCERT history class six का chapter-9, जिसका टाइटल है खुशहाल गांव और समृद्ध शहर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला टॉपिक है लोहे के औजार और खेती। लोहे का जो प्रयोग है वो आज के समय में आम सी बात है। लोहे की चीज़ें हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी का हिस्सा बनी हुई हैं। अगर हम बात करें लोहे का प्रयोग कब प्रारंभ हुआ, तो लगभग तीन हज़ार साल पहले लोहे का प्रयोग जो था वो प्रारंभ हुआ था। महापाषाण कब्रों में लोहे के औजार और हथियार बड़ी संख्या में मिले हुए भी हैं। इसके बारे में हम चैप्टर फाइव में पढ़ भी चुके हैं और चैप्टर सिक्स में भी हमने पढ़ा था कि लोहे के फाल जो थे वो इस्तेमाल किए गए थे कृषि के उत्पादन बढ़ाने के लिए। करीब पच्चीस सौ वर्ष पहले के इतिहास को उठा के अगर हम देखेंगे तो हमें पता चलेगा कि लोहे के औजारों का जो बढ़ता हुआ उपयोग है वो उस समय में हुआ था। उस समय में उसके प्रमाण मिलते हैं। इनमें जंगलों को साफ करने के लिए कुल्हाड़ियाँ और जुताई के लिए हल के फाल शामिल थे। हल के फालों को हमने देखा था, अभी बताया मैंने आपको चैप्टर सिक्स में हमने इसको पढ़ा था। इसके अलावा हासिया, कुल्हाड़ी और सड़ासी जैसे हथियार जो यहाँ पर दिखाए हुए हैं उस तरह के हथियार भी वहाँ पर मिले थे। और चैप्टर फाइव में आपने पढ़ा होगा कि कुल्हाड़ियाँ, कटार, घोड़े के लिए सामान, ऐसी चीज़ें वहाँ पर लोहे के सामान जो थे वहाँ पर मिले थे। हमने यहाँ देखा कि लोगों ने उस समय लोहे के नए-नए औजारों तथा रोपाई के माध्यम से कृषि की शुरुआत की, जो कि एक महत्वपूर्ण कदम था। उसी तरह सिंचाई भी काफ़ी उपयोगी साबित हुई। इस समय सिंचाई के लिए नहरें, कुएं, तालाब तथा कृत्रिम जलाशय बनाए गए। अगला टॉपिक है गांव और गांव में रहने वाले लोगों के बारे में। हम बात कर रहे हैं इस उपमहाद्वीप की, जिसके दक्षिणी तथा उत्तरी हिस्सों के अधिकांश गांवों में कम से कम तीन तरह के लोग रहा करते थे। तमिल क्षेत्र में बड़े भूस्वामियों को बेल्लाला, साधारण हलवाहों को उड़वार और भूमिहीन मजदूरों को दास या कडेसियार और अदिमई कहते थे। देश के उत्तरी हिस्से की बात अगर हम करें तो गांव के प्रधान व्यक्ति को वहाँ ग्राम भोजक कहा जाता था। अक्सर एक ही परिवार के लोग इस पद पर कई पीढ़ियों तक बने रहते थे। जैसे कि अगर किसी भी परिवार का दादा वहाँ का ग्राम भोजक है तो उसका बेटा भी वहाँ का ग्राम भोजक बनेगा और उसका नाती भी वहाँ का ग्राम भोजक बनेगा। ये भी कह सकते हैं कि ये पद आनुवंशिक था। ग्राम भोजक के पद पर आमतौर पर गांव का सबसे बड़ा भूस्वामी होता था। साधारणतः इनकी ज़मीन पर इनके दास और मजदूर ही काम करते थे।
इसके अतिरिक्त प्रभावशाली होने के कारण राजा भी कर वसूलने का काम इन्हीं लोगों को सौंप देते थे। ये न्यायाधीश का भी काम या फिर कभी-कभी पुलिस का भी काम करते थे। ग्राम भोजकों के अलावा अन्य स्वतंत्र कृषक भी होते थे, जिन्हें गृहपति कहते थे। इनमें ज़्यादातर छोटे-छोटे किसान ही होते थे। इसके अतिरिक्त कुछ ऐसे स्त्री पुरुष भी थे जिनके पास अपनी कोई ज़मीन ही नहीं होती थी। इनमें दास कर्मकार आते थे, जिन्हें दूसरों की ज़मीन पर काम करके अपना भरण पोषण या जीविका चलानी पड़ती थी। अधिकांश गांव में लोहार, कुम्हार, बढ़ई तथा बुनकर जैसे कुछ शिल्पकार भी होते थे। चलिए देखते हैं कुछ विशेष। प्राचीनतम तमिल रचनाएं। तमिल की प्राचीनतम रचनाओं को संगम साहित्य कहते हैं। इसकी रचना करीब 2300 साल पहले की गई थी। इन्हें संगम इसलिए कहा जाता है क्योंकि मदुरै के कवियों के सम्मेलन में इनका संकलन किया जाता था। गांव में रहने वालों के लिए जिन तमिल नामों का उल्लेख यहाँ किया गया है वे संगम साहित्य में ही पाए जाते हैं। अगला टॉपिक है नगर। यात्रा विवरण, मूर्तिकलाएं और पुरातत्वविद आदि चीज़ों को हम यहाँ पढ़ेंगे। बात करते हैं जातक कथाओं की। ये वो कहानियाँ हैं जो आम लोगों में प्रचलित थीं। बौद्ध भिक्षुओं ने इनका संकलन किया। यहाँ एक जातक कथा दी गई है जिसमें यह बताया गया है कि एक निर्धन किस तरह धीरे-धीरे धनी बन जाता है। अब चलिए पढ़ते हैं कहानी एक निर्धन की चतुराई। बात हो रही है एक शहर की जिसमें एक गरीब युवक रहता था। उसके पास एक मरे हुए चूहे के अलावा और कुछ भी नहीं था। उसने उस चूहे को एक भोजनालय वाले को उसकी बिल्ली के लिए बेच दिया, केवल एक सिक्के में। फिर एक दिन बड़ी ज़ोर से आंधी आई और राजा का पूरा बगीचा टूटी हुई टहनियों और पत्तों से भर गया। अब यह देखकर माली तो बड़ा परेशान हुआ। वह आदमी माली के पास आया और माली से बोला कि अगर तुम लकड़ियाँ और सारे पत्ते मुझे दे दो तो मैं इस बगीचे की सफाई कर सकता हूँ। माली बड़ा ही खुश हुआ और तुरंत मान गया। युवक ने फिर क्या किया कि बगीचे के पास खेल रहे बच्चों को इकट्ठा किया और उनसे कहा कि तुम लोगों को सारी टहनियाँ और पत्ते इकट्ठे करने हैं और हर टहनी और पत्ते के बदले तुम्हें एक मिठाई मिलेगी। बच्चे झट से मान गए और तुरंत ही बगीचे को साफ कर दिया। तभी उधर से राजा का एक कुम्हार ईंधन की तलाश में घूमता हुआ वहाँ आया और उस युवक ने कुम्हार को सारा ईंधन बेच दिया। अब उसके पास कुछ पैसे आ गए। युवक ने एक और योजना बनाई और एक बड़ा बर्तन खरीदा जिसमें पानी भरकर उसने राजा के द्वार के ही पास कुछ घा घसेरे घास जो काटते हैं लोग, वे लोग घास काट रहे थे, करीब 500 लोग थे। उनको सबको जाकर पानी पिलाया। इस चीज़ से वो लोग बड़े ही खुश हुए, क्योंकि धूप में वो लोग काम कर रहे थे, घास काट रहे थे और जाकर उसने उन्हें पानी पिलाया तो वो बड़े खुश हुए। उन्होंने बोला कि तुमने हमें पानी पिलाया, अब तुम बताओ कि तुम्हें किस चीज़ की आवश्यकता है, हम तुम्हारी सहायता करेंगे। उसने बोला, अभी मैं आपको नहीं बताऊंगा कि मुझे किस चीज़ की आवश्यकता है, क्योंकि जब भी मुझे सहायता की आवश्यकता होगी तब मैं आपको बताऊंगा और आप तब उस समय मेरी सहायता करना। सब लोगों ने हाँ कर दी। उसके बाद उसने एक व्यापारी व्यक्ति से दोस्ती कर ली। उस व्यापारी ने उसको बताया कि कल एक घोड़े का व्यापारी 500 घोड़ों को लेकर हमारे शहर में आ रहा है। बस उसके दिमाग में झटपट से योजना आई और उसने सभी जो घास वाले लोगों को उसने पानी पिलाया था उनके पास वो गया और उनसे बोला कि सब लोग अपनी अपने अपने घास में से एक एक गट्ठर मुझे दे दो। सब लोगों ने उसको गट्ठर दे दिया। उसके बाद उसने कहा कि तुम सब लोग जब तक घास मत बेचना जब तक मेरी पूरी घास ना बिक जाए। सब लोगों ने हाँ कर दी। उसके बाद जैसे ही शहर में वो घोड़े का व्यापारी आया तो उसे घोड़ों के लिए घास की आवश्यकता हुई। वो सभी घास वालों के पास घूम लिया पर किसी ने उसको घास नहीं दी। तभी उस युवक ने उसको एक हज़ार सिक्के में अपनी सारी घास बेच दी और इस तरह से एक निर्धन व्यक्ति बड़ी ही चतुराई के साथ एक धनी व्यक्ति बन गया। चलिए फिर लौटते हैं अपने टॉपिक पर। प्राचीन नगरों के जीवन के बारे में हमें कुछ और चीज़ों से भी पता चलता है। शहरों, गांवों या फिर जंगलों के जीवन से जुड़ी कुछ घटनाओं को मूर्तिकार कलात्मक ढंग से उकेरते थे। इन मूर्तियों को ऐसी इमारतों की रेलिंग या खंभों या फिर प्रवेश द्वारों पर सजाया जाता था जहां लोग आते जाते थे। प्राचीन शहरों के बारे में वहां गए नाविकों या यात्रियों के विवरण के द्वारा भी पता चलता है। ऐसी ही एक विस्तृत विवरण किसी अज्ञात यूनानी नाविक का है। जिन जिन पत्तनों पर वह गया उन सभी के बारे में उसने लिखा। आप यहाँ इस चित्र में जो वलयकूप देख रहे हैं, ये वलयकूप दिल्ली में मिला है। अनेक शहरों में वलयकूप मिले हैं। ये वलयकूप गुसलखाने, नाली या कूड़ेदान के लिए प्रयुक्त होते थे। ये वलयकूप लोगों के घरों में होते थे। अब आप इन चित्रों में देख रहे हैं सांची की मूर्तिकला को। यह मध्य प्रदेश स्थित सांची के स्तूप की मूर्तिकला का नमूना है। इसमें शहरों के जीवन का दृश्य है। आप इसमें देख सकते हैं कि कितनी उत्कृष्ट शिल्पकला का यहाँ पर वर्णन हुआ है। चलिए अब पढ़ते हैं बेरीगाजा की कहानी। बेरीगाजा जो है वो भरूच का यूनानी नाम है। बेरीगाजा की संकरी खाड़ी में समुद्र से आने वालों के लिए नाव चला पाना बहुत ही मुश्किल होता था। राजा के द्वारा नियुक्त कुशल और अनुभवी स्थानीय मछुआरे ही यहाँ जा जहाज़ ला सकते थे। बेरीगाजा में शराब, तांबा, टिन, शीशा, मूंगा, पुखराज, कपड़े, सोने और चांदी के सिक्कों का आयात होता था। हिमालय की जड़ी बूटियाँ, हाथी दांत, गोमेद, कार्नीलियन, सूती कपड़ा, रेशम तथा इत्र यहाँ से निर्यात किया जाता था। राजा के लिए व्यापारी विशेष उपहार लाते थे। इनमें चांदी के बर्तन, गायक किशोर, सुंदर औरतें, अच्छी शराब और उत्कृष्ट महीन कपड़े शामिल थे। चलिए अब चलते हैं अगले टॉपिक पर, जो कि है विनिमय के साधन। इसमें सबसे पहला पॉइंट आता है सिक्के। पुरातत्वविदों को इस युग के हजारों सिक्के मिले हैं। सबसे पुराने आहत सिक्के थे जो करीब 500 साल चले। चांदी या सोने के सिक्कों पर विभिन्न आकृतियों को आहत करके बनाए जाने के कारण इन्हें आहत सिक्के कहा जाता था। चलिए विनिमय के कुछ अन्य साधनों को यहाँ देख लेते हैं। संगम साहित्य की एक छोटी सी कविता यहाँ दी हुई है जो कि विनिमय के अन्य साधनों का गुणगान कर रही है। खेतों के सफ़ेद धान गाड़ियों पर लादे जा रहे हैं नमक के लिए। लंबे लंबे रास्ते चांदनी सी सफ़ेद रेत पर परिवार को समेटे। कहीं पीछे छूट न जाएं सफ़ेद नमक के सौदागर। यूं चले जाने से सिर्फ सन्नाटा रह जाता है। आगे बढ़ते हैं, नगर अनेक गतिविधियों के केंद्र। अक्सर नगर कई कारणों से महत्वपूर्ण हो जाते थे। उदाहरण के लिए मथुरा। मथुरा जो है वो 2500 साल से भी पहले से एक महत्वपूर्ण नगर के रूप में जाना जाता है, क्योंकि यह यातायात और व्यापार के दो मुख्य रास्तों पर स्थित था। इसमें से एक रास्ता उत्तर पश्चिम से पूर्व की ओर जाता है और दूसरा उत्तर से दक्षिण की ओर जाता था। शहर के चारों ओर किलेबंदी थी। इसमें अनेक मंदिर थे और आसपास के जो किसान और पशुपालक थे वो शहर में रहने वाले लोगों के लिए भोजन जुटाया करते थे। मथुरा मह बेहतरीन मूर्ति बनाने के लिए प्रसिद्ध था। लगभग 2000 साल पहले मथुरा कुषाणों की दूसरी राजधानी बना। मथुरा एक धार्मिक केंद्र भी रहा है। यहाँ बौद्ध विहार और जैन मंदिर हैं। यह कृष्ण भक्ति के लिए भी महत्वपूर्ण केंद्र रहा था। मथुरा में प्रशस्त खंडों तथा मूर्तियों पर अनेक अभिलेख मिले हैं। आमतौर पर ये संक्षिप्त अभिलेख हैं जो स्त्रियां तथा पुरुषों द्वारा मठों तथा मंदिरों को दिए जाने वाले दान का उल्लेख करते हैं। शहरों के राजा, रानी, अधिकारी, व्यापारी तथा शिल्पकार इस प्रकार के दान करते थे। उदाहरण के लिए अगर देखा जाए तो मथुरा के अभिलेखों में सुनारों, लोहारों, बुनकरों और टोकरी बुनने वाले, माला बनाने वालों तथा इत्र बनाने वालों का उल्लेख भी मिलता है। आगे बढ़ते हैं, अगला टॉपिक है शिल्प तथा शिल्पकार। पुरास्थलों से शिल्पों के नमूने मिले हैं। इनमें मिट्टी के बहुत ही पतले और सुंदर बर्तन मिले हैं, जिन्हें उत्तरी काले चमकीले पात्र कहा जाता है। इन्हें उत्तरी काले चमकीले पात्र इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये ज़्यादातर उपमहाद्वीप के उत्तरी भाग पर मिले हैं। ये काले रंग के होते हैं और इनमें एक खास चमक होती है।
अन्य दूसरे शिल्पों के अवशेष नहीं बचे होंगे, जैसा कि विभिन्न ग्रंथों से हमें पता चलता है कि कपड़ों का उत्पादन बहुत महत्वपूर्ण था। उत्तर में वाराणसी और दक्षिण में मदुरै इसके प्रमुख केंद्र थे। यहाँ स्त्री पुरुष जो थे दोनों काम करते थे। अनेक शिल्पकार तथा व्यापारी अपने संघ बनाने लगे थे, जिन्हें श्रेणी कहा जाता था। शिल्पकारों की श्रेणियों का काम प्रशिक्षण देना, कच्चा माल तैयार करना और तैयार माल का विवरण करना था, जबकि व्यापारियों की श्रेणी श्रेणियाँ व्यापार का संचालन करती थीं। श्रेणियाँ बैंकों के रूप में काम करती थीं, जहाँ लोग पैसा जमा रखते थे। इस धन का निवेश लाभ के लिए किया जाता था। इससे मिले लाभ का कुछ हिस्सा जमा करने वाले को लौटा दिया जाता था या फिर मठ तथा धार्मिक स्थानों पर दे दिया जाता था। चलिए आगे पढ़ते हैं सूत काटने और बुनने के नियम। ये जो नियम है ये अर्थशास्त्र के नियम हैं। इनमें वर्णन किया गया है कि किस प्रकार एक विशेष पदाधिकारी की देखरेख में कारखानों में सूत की कताई और बुनाई की जाती थी। ऊन पेड़ों की छाल, कपास, पटुआ तथा सन को तैयार करने के काम में विधवाओं, सक्षम अक्षम महिलाओं, भिक्षुणियों, वृद्धा वैश्याओं, राजा की अवकाश प्राप्त दासियों, सेविकाओं और अवकाश प्राप्त देवदासियों को लगाया जा सकता था। इन्हें इनके काम के और गुणवत्ता के अनुसार परिश्रम देना चाहिए। जिन महिलाओं को बाहर निकलने की अनुमति नहीं है, वे अपनी दासियों को भेजकर कच्चे माल को मंगवा सकती हैं और फिर तैयार माल उन्हें भिजवा सकती हैं। वे औरतें जो कारखाने तक जा सकती हैं, उन्हें अपना माल कारखाने तक तड़के ले जाना पड़ता था, जहां उन्हें परिश्रम मिलता था। इस समय माल को अच्छी तरह जांचने के लिए रोशनी रहती है। अगर निरीक्षक उस औरत की तरफ देखता है या इधर-उधर की बातें करता है तो उसे सजा मिलनी चाहिए। अगर औरत ने अपना काम पूरा नहीं किया तो उसे जुर्माना देना होगा। इसके लिए उसका अंगूठा भी काटा जा सकता है। अगला टॉपिक है सूक्ष्म निरीक्षण। इसके अंतर्गत हम पढ़ते हैं अरिकामेडु। लगभग 2200 से 1900 साल पहले अरिकामेडु एक पतन था। यहाँ दूर दूर से आए जहाज़ों से सामान उतारे जाते थे। यहाँ ईंटों से बना एक ढांचा मिला है जो सामान्यतः गोदाम रहा होगा। यहाँ भूमध्य सागरीय क्षेत्र के एफोरा जैसे पात्र मिले हैं। इनमें शराब या तेल जैसे तरल पदार्थ रखे जा सकते थे। इनमें दोनों तरफ से पकड़ने के लिए हत्थे लगे हैं। साथ ही यहाँ एरेटाइन जैसी मोहरें लगे लाल चमकदार बर्तन भी मिले हैं। इन्हें इटली के एक शहर के नाम पर एरेटाइन पात्र के नाम से जाना जाता है। इसे मोहर लगे सांचे पर गीली चिकनी मिट्टी को दबाकर बनाया जाता था।
कुछ ऐसे बर्तन भी मिले हैं जिनका डिज़ाइन तो रोम का है, किंतु वे यहीं बनाए जाते थे। यहाँ रोम लैप, शीशे के बर्तन तथा रत्न भी मिले हैं। साथ ही छोटे छोटे कुंड मिले हैं जो संभवतः कपड़े की रंगाई के पात्र रहे होंगे। यहाँ पर शीशे और अर्ध बहुमूल्य पत्थरों के मनके बनाने के पर्याप्त साक्ष्य मिले हैं। अभिलिखित मिट्टी के बर्तन, कई बर्तनों पर ब्राह्मी लिपि में अभिलेख मिले हैं। प्रारंभ में तमिल भाषा के लिए इसी लिपि का प्रयोग किया जाता था, इसलिए इन्हें तमिल ब्राह्मी अभिलेख कहा जाता है। अगला और लास्ट टॉपिक है अन्यत्र। यह यूरोप के सबसे पुराने शहरों में से एक है। इसका विकास लगभग तभी हुआ जब गंगा के मैदान के शहर बस रहे थे। रोम एक बहुत बड़े साम्राज्य की राजधानी था। यह यूरोप, उत्तरी अफ्रीका तथा पश्चिमी एशिया तक फैला साम्राज्य था। इसके सबसे महत्वपूर्ण शासकों में से एक आगस्टस ने करीब 2000 साल पहले शासन किया था। उसने कहा था कि रोम ईंटों का शहर है जिसे मैंने संगमरमर का बनवाया। आगस्टस और उसके बाद के शासकों ने कई मंदिरों तथा महलों को भी बनवाया। आगस्टस ने बड़े बड़े रंगमंडल, एम्फीथिएटर बनवाए। इसमें चारों तरफ दर्शकों के बैठने की सीढ़ीनुमा जगह होती थी। यहाँ लोग विभिन्न प्रकार के कार्यक्रम देखा करते थे। उन्होंने स्नानागार भी बनवाए जहाँ स्त्रियाँ तथा पुरुषों के लिए अलग अलग समय निर्धारित थे। यहाँ लोग एक दूसरे से मिलते थे और आराम करते थे। बड़े बड़े जुलवाही सेतु, एक्वाडक्ट के ज़रिए शहरों के स्नानागारों, फव्वारों तथा गुसलखानों के लिए पानी लाया जाता था। आज के लिए सिर्फ इतना ही। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।